हेलो गाइस तो आज हम बात करेंगे कि जो एक रिवाइज्ड और फाइनल आंसर की जो जेकेएसएसबी द्वारा प्रोवाइड की गई थी हेल्थ और मेडिकल एजुकेशन डिपार्टमेंट की जो पोस्टें थी उनके लिए, इनके सीबीटी जो थे वो सत्रह से लेके पच्चीस आठ इक्कीस तक जो कंडक्ट करवाए गए थे। तो उनके रिगार्डिंग हम बात करेंगे कि आखिर इनके लिए RESULT जो है फर्स्ट मेरिट लिस्ट कब आने वाली है। तो जेकेएसएसबी के जो चेयरपर्सन थे उन्होंने ये पहले क्लियर किया था एक वीडियो, एक इंटरव्यू में कि जो RESULT है वो एक हफ्ते के अंदर अंदर हमें देखने को मिलेगा। तो उसी के रिगार्डिंग जो थी ये रिवाइज्ड जो आंसर की, फाइनल आंसर की जो थी निकाली गई है और इसके बाद कोई भी आंसर की आंसर की नहीं निकाली जाएगी। कोई भी ऑप्शन जो हो, जो है वो बच्चों को नहीं दिया जाएगा कि वो अपनी आंसर की को एडिट कर पाएँ। एडिट तो नहीं कर पाएंगे, मगर किसी भी प्रकार की कोई कंप्लेंट या इसके रिलेटेड कोई भी जो कंप्लेंट है वो नहीं ली जाएगी। जो भी अभी तक कोई ऑब्जेक्शन किसी को रहेगा तो वो इस आंसर की की के माध्यम से जो है वो बोल सकता है और कर भी सकता है। और कोई भी जिन क्वेश्चंस में डाउट्स थे ऑप्शंस को लेके, तो वो भी जेकेएसएसबी ने क्लियरली मेंशन किया हुआ था आंसर की में कि उस क्वेश्चन के लिए जो है सभी को इक्वल मार्क्स जो है दिए जाएंगे। बीच में एक, एक कुछ ऐसे क्वेश्चन थे जिनके जो ऑप्शन थे वो टेक्निकली गलत गलत थे और उसकी वजह से जो है जेकेएसएसबी ने मेंशन किया हुआ था क्वेश्चंस के साथ में कि सभी को जो है इक्वल मार्क्स जो है वन मार्क्स दिया जाएगा उसी सेम क्वेश्चन के लिए। तो जो और जो गलतियाँ वगैरह थी तो वो सारी जो है अभी इस लास्ट डेट तक यानी कि तीन तारीख तक जो दी गई है तब तक ये खुली रहेगी आंसर की। तब तक जो है बच्चे कुछ वो कुछ भी एडिशन होगा वो कर सकते हैं। इसके बाद जो है वो डायरेक्ट हमें मेरिट लिस्ट देखने को मिलेगी। तो इस रिवाइज्ड और फाइनल आंसर की को देखने के बाद इतना तो क्लियर है कि आने वाले पाँच सात दिन में हमें जो है फाइनल RESULT देखने को मिल जाएगा, क्योंकि ये क्लियर किया था चेयरमैन पर्सन चेयरपर्सन ने जेकेएसएसबी के, जेकेएसएसआर के। तो उन्होंने जो क्लियर किया था कि आने वाले हफ्ते के अंदर अंदर जो है आपको RESULT देखने को मिलेगा, फर्स्ट मेरिट लिस्ट देखने को मिलेगी। तो इस आंसर की, रिवाइज्ड फाइनल आंसर की को एक इंडिकेशन मान के आप चल सकते हो, क्योंकि ये लास्ट आपको ऑप्शन दिया गया है जेकेएसएसबी द्वारा किसी भी इंफॉर्मेशन को ऐड करने का। अगर कोई भी डाउट है पेपर के रिगार्डिंग, इसके बाद कोई भी डाउट जो है नहीं लिए जाएंगे जो भी सीबीटी कंडक्ट करवाया गया है। तो आप ये मान के चल सकते हैं कि इस सीबीटी के यानी कि ये तीन तारीख के बाद एक हफ्ते के अंदर अंदर जो है फर्स्ट मेरिट लिस्ट जो है वो आ जाएगी, ऐसा पहले ही ऑफिशियली क्लियर कर दिया गया है। तो अगर आप सभी भी एस्पिरेंट हैं, आप सभी ने भी इसके लिए अप्लाई किया है, तो अभी आप जो है वो तैयार रहें, कभी भी जो है RESULT आ सकता है। बहुत सारी वीडियोस हमने लाई जिसमें हमने मेरिट आपको बताया, एक एस्टिमेटेड मेरिट बताया, तो वो सारी जो थी आपकी ख्वाहिशें हैं जो जो भी थी वो अभी पूरी हो जाएंगी, क्योंकि हफ्ते के अंदर अंदर जो है आपको मेरिट लिस्ट देखने को मिल जाएगी। तो आपके क्या व्यूज़ हैं इसके रिगार्डिंग, आपको क्या लगता है मेरिट कितना होगा जो भी है वो भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। और आपको क्या लगता है क्या जे के एस एस बी सच में सात दिन के अंदर जो है RESULT ले आएगी, merit list, first merit list जो है वो सबके सामने ले आएगी, या फिर अभी और डिले हो सकता है। तो जहाँ तक जे के एस एस बी के ऑफिशियल्स की बात सुने और ये जो रिवाइज्ड और फाइनल आंसर की की जो बात देखें तो इतना तो क्लियर है कि अभी बहुत ही जल्दी जो है RESULT हमें देखने को मिल जाएगा। फर्स्ट मेरिट लिस्ट जो है जे के एस एस बी रिलीज़ करने वाली है, तो एक हफ्ते के अंदर अंदर जो है आप मान सकते हैं कि RESULT आ जाएगा। उसके बाद देखते हैं कि ये कितनों की सिलेक्शन होती है और कितना कट ऑफ जाता है, उसके बारे में एक अलग से वीडियोस आएंगी। उसके साथ साथ जिन्होंने वेटनरी फार्मासिस्ट और स्टॉक असिस्टेंट और तमाम जो और पोस्टों के लिए फॉर्म लगाए हैं वो भी जो हैं अभी से प्रेपरेशन शुरू कर दें। हमारे चैनल पे आपको एम सी क्यूज़ मिल जाएंगे। और इस जो भी आपका सिलेबस है वेटनरी फार्मासिस्ट का, तो वो ऑलरेडी फोर्थ क्लास का सिलेबस जो था सेम है। तो आप जो है यूट्यूब पे जाके वीडियोस देख सकते हैं। हमारे चैनल पे भी आपको टाइम टू टाइम वीडियोस जो है मिल जाएंगी एम सी क्यूज़ के रिलेटेड। आज भी हमने कुछ वीडियोस अपलोड की हैं, तो आप जो है प्रेपरेशन उसके लिए भी अभी से रखें, क्योंकि इसका एग्ज़ाम भी बहुत ही जल्दी होने वाला है। इसमें ज़्यादा डिले नहीं होगा, आपको दो से ढाई मंथ में जो है एग्ज़ाम देखने को मिल सकता है वेटनरी फार्मासिस्ट के लिए और स्टॉक असिस्टेंट के लिए। तो आज से प्रेपरेशन शुरू कर लें और चैनल को प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम ऐसी ही जानकारी लेके आपके लिए आते रहते हैं टाइम टू टाइम। तो मिलते हैं अपनी आने वाली वीडियोज़ में, तब तक के लिए धन्यवाद।